अब बच्चों हमने ये तो सीख लिया कि Partnership क्या होती है, Partners कौन होते हैं, ठीक है, फर्म क्या होती है। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, एक छोटा सा पॉइंट है, मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ, मिनिमम कितने नंबर ऑफ Partners हो सकते हैं Partnership के लिए? यानी एक Partnership फॉर्म करने के लिए कितने नंबर ऑफ Partners हो सकते हैं? आप झट से बोलोगे सर टू है, मिनिमम दो होंगे तभी तो Partnership है, मैं खुद की खुद से Partnership कर सकता हूँ? ऑब्वियसली नॉट। तो एक बात तो क्लियर हो गई, मिनिमम नंबर ऑफ Partners कितने होंगे? टू। अच्छा, मैक्सिमम नंबर ऑफ Partners कितने होंगे? ये जरा ध्यान से समझना। मैक्सिमम नंबर ऑफ Partners ये होंगे फिफ्टी, पचास होगी लिमिट, पचास से ऊपर जाएगी तो कंपनी बनानी पड़ेगी। अब ये बात लिखी कहाँ है? ये बात लिखी है कंपनीज एक्ट 2013 में। एक बात ध्यान रखना, मैक्सिमम पचास बंदा हो सकता है Partnership में, पचास से ऊपर नहीं होना चाहिए। इक्यावन होते के साथ कंपनी बनाओ उसको, ठीक है। कंपनी क्या है वो हम आगे पढ़ेंगे। ये बात लिखी कहाँ है? कंपनीज एक्ट 2013 में लिखी है। वन मार्क का क्वेश्चन आता है कि इंडियन Partnership एक्ट के according maximum number of Partners कितने होंगे? इंडियन Partnership एक्ट के according maximum number of Partners कितने होंगे? आप झट से बोलोगे फिफ्टी, मैंने कहा बेटा गलत, answer is not defined, define ही नहीं है। क्यों? मैंने वर्ड क्या बोला? इंडियन Partnership एक्ट, ये नहीं बोला मैक्सिमम नंबर ऑफ Partners. या तो ये वर्ड गायब कर दूँ, मैक्सिमम कितने Partners हो सकते हैं, you will say fifty, ठीक है। जब मैंने यहाँ पे वर्ड मेंशन कर ही दिया इंडियन Partnership एक्ट, तो वहाँ पे ये बात नहीं लिखी। वन मार्क का क्वेश्चन, पॉइंट क्लियर। अब आते हैं नेक्स्ट पे। मैं आपसे एक बात पूछता हूँ, Partnership करने के लिए क्या हमारा रिटर्न एग्रीमेंट होना चाहिए? कॉमन सेंस सोच के सब सोचो, अब क्योंकि मैं इसमें आपसे बात तो कर नहीं सकता। बेटा Partnership करने के लिए रिटर्न कंपलसरी नहीं है। आप बोलोगे ऐसा क्यों सर? बोलो एक सिंपल सी समझाता हूँ। फॉर एग्जाम्पल मान लो मैं और मेरा कजन ब्रदर मिलके एक बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं। हमने सोचा क्यों ना हम एक कोचिंग सेंटर स्टार्ट करते हैं, राइट? कोचिंग का सोच लिया, या हमने सोचा क्यों ना एक अपना बिजनेस करते हैं, लेट से टॉय का या स्टेशनरी का, कुछ भी हम कर सकते हैं। प्रैक्टिकली बताना, भाई के साथ कर रहे हो, सोचो आपका घर में भाई बहन कोई भी है, उसके साथ कर रहे हो, एक तरह से Partnership ही कर रहे हो ना। तो समझ के बताओ क्या आप उस समय उसके साथ रियलिटी में एग्रीमेंट करोगे? सिक्सटी परसेंट लोगों को आंसर आएगा नो, नहीं करेंगे भाई, इतना ट्रस्ट होता है, ठीक है। फोर्टी परसेंट करेंगे, ये भी बोल रहा हूँ प्रैक्टिकली। तो Partnership कैसे बनाई जा सकती है बेटा? Partnership ओरल या रिटर्न एग्रीमेंट के थ्रू बनाई जा सकती है। यानी मुँह जबानी बात भी चलेगी, भाई उसने कहा ये काम मैं संभालूँगा, उसने कहा ये काम मैं संभालूँगा। ये सुनो, अक्सर एक फैमिली के अंदर होता ही है ये चीज़ें, ठीक है। ओरल, उसे बोलते हैं ओरल एग्रीमेंट। क्या बोलते हैं? ओरल एग्रीमेंट। और अगर रिटर्न करवा लिया तो उसे बोलते हैं Partnership Deed. रिटर्न एग्रीमेंट को बोलते हैं Partnership Deed. अब एक पॉइंट और आपको सोचने के लिए देता हूं, कॉमन सेंस से सोच के बताओ, क्या रिटर्न कराना चाहिए? मैं अपने भाई के साथ ही काम कर रहा हूँ, मान लो कराना चाहिए, अपने घर वालों के साथ कर रहा हूँ, चलो घर वालों के केस में नहीं हम लेते, अपने बचपन के बेस्ट फ्रेंड के साथ कर रहा हूँ, मान लो कराना चाहिए? सोचो, कराना चाहिए। क्यों? क्योंकि नहीं कराएँगे तो डिस्प्यूट्स होने के चांसेस हैं। अब वो डिस्प्यूट कैसे है वो बताने जा रहा हूँ और किस किस पॉइंट पे होंगे। देखो बेटा, नहीं कराते, मैं आपको एक प्रैक्टिकली बता रहा हूँ बिजनेस में, अगर हम डीड नहीं बनवाते, रिटर्न एग्रीमेंट नहीं बनवाएँगे, तो कल को डिस्प्यूट होने के चांस है। डिस्प्यूट होंगे तो कहाँ भागेंगे? कोर्ट में। कोर्ट में जाके अपना टाइम बर्बाद, जज का टाइम बर्बाद, ठीक है, सबका टाइम वेस्ट। तो इसीलिए कुछ पॉइंट्स बताने जा रहा हूँ कि अगर आप Partnership Deed नहीं बनवाते, in case of absence of Partnership Deed, ये हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, तो वहां कुछ रूल्स फॉलो होते हैं in case of absence of Partnership Deed, कि अगर Partnership Deed नहीं है तो क्या। सबसे पहला, अगर ये डिस्प्यूट हुआ, यानी किसका, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो का, कि कौन कितना कितना प्रॉफिट लेगा, तो उस समय ये इक्वल हो जाएगा। अब पहले समझना ऐसा क्यों हुआ, एक प्रैक्टिकल सिचुएशन में आपको देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल मान लो नोबिता सुनियो जियान, इस बार सुनियो ले लिया, ये हमारा प्यारा नोबिता है, ये हमारा प्यारा नोबिता, यह है सुनियो, ऐसे ही ना उसका फेस थोड़ा सा, यह है जियान, ठीक है, नोबिता सुनियो जियान। अब टॉय कंपनी का बिजनेस सोचा कि उन्हें टॉय कंपनी स्टार्ट करते हैं, मेरे मुंह से कंपनी निकल रहा है बट टॉय का फर्म एक्चुअली, ओके। अब नोबिता गरीब घर से है, इसने लगा दिया टेन लाख, जियान मिडिल क्लास है तो इसने लगा दिया मान लो ट्वेंटी लाख बिजनेस के लिए, और सुनियो अमीर घर का इसने लगा दिया थर्टी लाख। अब मान लो एक साल बाद प्रॉफिट आया आपका साठ लाख का, पहले तो बता दूं बहुत अच्छा प्रॉफिट है, साठ लाख लगा, साठ लाख के साठ लाख एक साल में आ गए, बहुत अच्छी चीज़ होती है, बहुत अच्छी रिटर्न कहते हैं। तो वापसी आते हैं, साठ लाख का प्रॉफिट आया। अब सोचो आप सुनियो हो, आप क्या बोलोगे? भाई साठ लाख में से कैपिटल के अकॉर्डिंग बांट लेते हैं, जिसने जितना जितना लगाया है उसके अकॉर्डिंग उसको उतना इतना मिल जाए प्रैक्टिकली। यानी सुनियो बोलेगा भैया तीस लाख तो मेरे हो गए, सुनियो बोलेगा। नोबिता क्या बोलेगा, ना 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 सुनिए तू तो घर पे बैठा हुआ था आराम से, चप्पल मैंने घिसी है, लोगों को मैं खींच के लाया हूँ, ना तू नहीं, प्रॉफिट ज़्यादा मैं लूंगा। जियान कहता तुम कैसे, माल मैंने बनाया है फैक्ट्री में बैठ के प्रैक्टिकली, तो पैसा तो ज़्यादा मैं लूंगा। हो गई लड़ाई, पहुंच गए कोर्ट में, जज के सामने रख दिए बात, हर कोई कह रहा है मैं ज़्यादा मैं ज़्यादा। अब प्रैक्टिकली घर में अगर कभी आपके लड़ाई हो जाए भाई बहन से चॉकलेट के ऊपर कि इसने ज़्यादा खा लिया, इसने पिज़्ज़ा ज़्यादा खा लिया, कुछ भी ऐसा हो सकता है, मम्मी क्या करती है, ना तेरी ना तेरी, ले पकड़, दोनों को बराबर बांट दिया, यही करती है। तो सेम जज भी क्या बोलेगा, भैया तो पहले रिटर्न कर लेते वरना भी इक्वली बांट लो। पॉइंट क्लियर हो गया? ठीक है। अच्छा सेकंड पॉइंट आता है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। अब सर ये क्या चीज है? आपको पता है बिजनेस और बिजनेसमैन दो अलग-अलग पर्सन कहलाते हैं, ठीक है, अकाउंट्स के पॉइंट ऑफ व्यू में। इसे बोलते हैं बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट है क्लास इलेवेंथ, कि बिजनेसमैन यानी दुकानदार और दुकान अलग-अलग है। बिजनेसमैन क्या करता है, अगर मैं इसको एक पर्सन की तरह ट्रीट करूं, बिजनेसमैन क्या करता है, एक तरह से बिजनेस को पैसा देता है जिसको हम कैपिटल बोलते हैं, राइट। यानी अगर मैं बोलूं it's a kind of loan, yes और नो? आप खुद बताओ, जो किसी को लोन देगा वो बदले में क्या जाएगा, interest on capital, sorry interest आएगा। तो जब बिजनेसमैन बिजनेस से इंटरेस्ट लेगा कैपिटल पे, that is called interest on capital. Point clear? तो अब क्या हुआ, interest on capital partnership deed नहीं है तो कर दो जी not allowed, N A, ये भी नहीं देंगे। नेक्स्ट इसी तरह आता है इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स, ये भी क्या होगा, आपको पता है बिजनेसमैन क्या करता है, बिजनेस से पैसा निकालता है, ड्राइंग्स करता है। अब बिजनेस उससे क्या लेगा बदले में, इंटरेस्ट ले सकता है ना, भाई तूने पैसा निकाला मेरे बिजनेस से, इंटरेस्ट दे, उसे बोलेंगे इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स। तो Partnership Deed में नहीं है, तो अगेन ये भी not allowed, N A. Okay, अब एक पॉइंट और है, फोर्थ, सैलरी, कमीशन और रेम्यूनरेशन।
अब ध्यान सुनना, पिछले केस पे कंसीडर कर रहे हैं। नोबिता सुनियो जियान, नोबिता सुनियो जियान। बिज़नेस करा, इसने दस लाख लगाए, इसने लगाए तीस लाख, इसने लगाए बीस लाख। प्रॉफिट आया साठ लाख का। इससे पहले प्रॉफिट बांटते बराबर बराबर की बीस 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 तेरे। नोबिता बोल पड़ा, रुक जाओ। ये साठ लाख में से मेरे को कम से कम पहले तो बीस लाख मेरे को अलग दे दो। और वो बोले, किस बात के? कहेंगे, भाई सैलरी। क्यों? कहता, भाई सारा माल मैंने बेचा है, धूप में मेहनत मैंने करी है। अगर ये मेहनत मैं किसी और के बिज़नेस के लिए करता या कहीं जॉब करता तो मेरे को वहाँ बदले में सैलरी मिलती नहीं मिलती, मेरे को कम से कम बीस लाख रुपए की सैलरी मिलती। ठीक है, लड़ पड़े। अब आप सोचो, आप नोबिता हो, मौका छोड़ना चाहोगे? नहीं छोड़ोगे। सुनियो जियानो अगर गलती से देना चाहोगे? नहीं दोगे। हो गया डिस्प्यूट, कहाँ पहुंचोगे? जज के सामने। अब जज के सामने पहुँचे, जज क्या बोलेगा? या तो ये बात पहले डिसाइड कर लेते, अब लड़ाई करते मेरे पास मत आओ। तो सैलरी कमीशन रेम्यूनरेशन ये भी नॉट अलाउड. जो लोग रेम्यूनरेशन नहीं जानते उनको बता दूँ, रेम्यूनरेशन आप जो भी कमाई करते हो या जो भी आप सर्विस देते हो उसके बदले में जो आपको हक मिलता है, that is your remuneration. For example, मैं एक टीचर हूँ, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, और बदले में मैं फीस चार्ज कर रहा हूँ, so that is my remuneration. Point clear? अब एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, fifth point, interest on loan. इसको बहुत ज़्यादा ध्यान से समझना। इंटरेस्ट ऑन लोन ये है क्या चीज़? देखो नोबिता सुनियो जियान, हुआ क्या, इनका बिजनेस अच्छा चलने लग गया। अब इनको लगा क्यों ना हम अपनी एक फ्रेंचाइज दूसरी स्टेट में भी खोल दें, और उसके लिए पैसा चाहिए था, मान लो फिफ्टी लाख रुपीस। ये लोग गए बैंक के पास, बैंक वालों को बोला लोन दे दो, बैंक वालों ने मना कर दिया कि हम लोन नहीं देते, वजह कुछ भी रही हो। अब क्या करें, नोबिता गरीब घर से था, मैं अगेन कह रहा हूँ पैसा नहीं है, जियान के पास भी जितना था लगा दिया। अब इन दोनों की नज़र गई सुनियो पे, कहते सुनियो भाई तू लगा देना बिजनेस में पचास लाख रुपए। सुनियो कहता मैं क्यों लगाऊं, कल को पैसा डूब गया मेरा तो पूरा गया, कल को बिजनेस ना चले मैं तो पूरा बेकार है ना। कहता है मैं नहीं लगाता। कहता दूसरा मैं इससे अच्छा अपना एफडी में डाल दूँ, बैंक में डाल दूँ, मेरे को कुछ इंटरेस्ट भी आता रहेगा। वो कहते सुन एक काम कर, अब आप नोबिता और जियानो कैसे कन्विंस करोगे, सुन एक काम कर, तू ना हमारे बिजनेस को ना लोन दे दे, तो पचास रुपये कैपिटल मत लगा, क्योंकि कैपिटल एक बार लग जाए तो वापसी नहीं आती इतनी जल्दी, ठीक है, तू ना लोन दे दे हमारे को, क्या फिफ्टी लाख का लोन दे दे, क्या है हम तेरे को ना दो तीन साल के अंदर चुका देंगे, साथ में को इंटरेस्ट भी देते रहेंगे। कहता हाँ ये बात सही है। तो अगर अब आपके Partnership में ये लिखा हुआ है कि पार्टनर ने जो लोन दिया उस पर कितना इंटरेस्ट है, वेल एंड गुड। नहीं लिखा तो हम लेके चलते हैं सिक्स परसेंट पर एनम। मतलब इस बार सुनियो ने पचास लाख कैपिटल के तौर पे नहीं दिए, इस बार लोन के तौर पे दिए। और सुनियो को बदले में क्या मिलता रहेगा? इंटरेस्ट। कुछ नहीं लिखा, Partnership डीड एब्सेंट है, तो कितना? Six percent per annum. Last point, six point क्या है? No new partner, no new partner can be admitted without the permission, without the consent. Sir ये क्या है? Without the consent यानी permission of all the partners, of all the partners. मतलब कोई भी नया पार्टनर Partnership में नहीं आ सकता जब तक सारे Partners ना रेडी हो जाए। नोबिता सॉरी नोबिता सुनियो जियान Partnership में है। अब नोबिता चाहता है कि शिजुका को पार्टनर बना ले, भाई नोबिता तो चाहेगा ही चाहेगा, ठीक है। सुनिए एग्री नहीं कर रहा, सुनिए कर मैं नहीं मानता, तो नहीं आ सकता। कब तक? जब तक सबकी परमिशन यानी सबकी सहमति ना हो जाए। पॉइंट क्लियर? ये सारे पॉइंट्स कब होंगे? जब Partnership डीड एब्सेंट है। तो एक बार रिकॉल कर लेते हैं, जल्दी से मन में सोचिएगा। सबसे पहले interest on capital not allowed, interest on drawings not allowed, profit sharing ratio equal, interest on loan six percent per annum, आपका salary commission remuneration not allowed, और लास्ट कोई भी नया पार्टनर तब तक नहीं आ सकता जब तक सारे Partners रेडी ना हो जाए। इसी बात पे आप लोग प्रोसीड करें इलस्ट्रेशन वन पे, इसे अटेम्प्ट करें, फिर आगे चलते हैं।